स्पेक्ट्रोस्कोपी, जब भी ये टर्म सामने आता है तो अक्सर बच्चे परेशान कंफ्यूज दिखते हैं और ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे आप पीछा नहीं छुड़ा सकते क्योंकि ये बी फार्मेसी में भी है, डी फार्म में भी है, एम फार्म में भी है और आप फार्मेसी की किसी भी फील्ड में जाएं आपको कहीं ना कहीं स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक का यूज़ करना पड़ेगा। टेक्निकल एजुकेशन, एनालिटिकल केमिस्ट्री, हर जगह स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक का यूज़ होता ही होता है। तो आपको इसकी काफ़ी डिटेल में जानकारी होना चाहिए और उसके लिए बेसिक कॉन्सेप्ट को समझना ज़रूरी है। स्पेक्ट्रोस्कोपी वो ब्रांच ऑफ साइंस है जिसमें we study about the interaction between radiation, electromagnetic radiation and matter. यहाँ पे मैटर हो सकता है एटम, मॉलिक्यूल और आयन। तो एटम, मॉलिक्यूल या आयन यानी मैटर और रेडिएशन के बीच का जो इंटरेक्शन है जिसकी स्टडी हम स्पेक्ट्रोस्कोपी में करते हैं। स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो ये इंटरेक्शन हो रहा है मैटर और रेडिएशन के बीच वो तीन तरीके का हो सकता है, या तो एमिशन, या तो एब्जॉर्प्शन, या तो स्कैटरिंग। मतलब जब भी कोई मैटर एक रेडिएशन के साथ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ इंटरेक्ट कर रहा है तो तीन चीज़ें हो सकती है, या तो रेडिएशन एब्जॉर्ब होगा, या एमिट होगा, या फिर स्कैटरिंग होगी। तो यहाँ पे दो तरीके से स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक्स हो सकती है, एक तो क्वालिटेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी और दूसरा होता है क्वांटिटेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी। क्वालिटेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी मतलब समझिए टर्म क्वालिटी, इसमें आप बताते हैं जैसे रेडिएशन इंटरेक्ट करेगा मैटर के साथ तो इससे पता चलता है कि आखिर किस तरह का मॉलिक्यूल है या एटम है जो मैटर के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। और दूसरा जो टेक्निक है क्वांटिटेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी, इसमें हम अमाउंट ऑफ रेडिएशन, जितना अमाउंट ऑफ रेडिएशन का ले रहे हो उस, उसको मेज़र करके ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं, ये एनालाइज करने की कोशिश करते हैं कि कितने अमाउंट, कितने नंबर ऑफ एटम्स या कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ने इंटरेक्ट किया है, यानी कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल या एटम रेडिएशन को एब्जॉर्ब किए हैं या एमिट किए हैं। तो पहली वाली में आपको पता चला कि मैटर जो आपने यूज़ किया है, एटम्स या मॉलिक्यूल्स या जो भी आपने सैंपल लिया है उसकी आइडेंटिटी क्या है, उसकी पहचान का आपको पता लगता है। और दूसरी वाली टेक्निक में आपने कितना अमाउंट ऑफ सैंपल यूज़ किया है, उस अमाउंट ऑफ जो भी सैंपल आपने लिया है उसमें कितना अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल है, कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है, कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं, इसका पता चलता है। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव स्पेक्ट्रोस्कोपी में। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी का बेसिक कॉन्सेप्ट हो सो आपको कि समझ में आया है और बाकी आगे की डिटेल्स हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।